कि अगर पॉलिसी के लिहाज से बात करेंगे या जो बार बार बात हो रही है कि हम किधर जा रहे हैं तो शायद पॉजिटिव बात करेंगे। लेकिन अगर हम ये बात करेंगे कि 2014 से 2016 में जॉब ग्रोथ के लिहाज से हम कहाँ खड़े हैं तो उसमें हम निगेटिव बात करेंगे। और ये एक ऐसा मोर्चा है जिस पे मोदी सरकार को ढेर सारे सवालों के जवाब देने पड़ेंगे। इस सरकार ने पॉलिसी के लेवल पे एक जो बड़ा काम किया है कि जो skill India, skill development का प्रोग्राम चलाया, लेकिन उसकी मुश्किल क्या है कि अभी आज ही एक मैं आ रहा था तो किसी टैक्सी वाले से बात हो रही थी, तो वो इसके बारे में जानना चाहता है, क्योंकि मोदी सरकार की खूबी क्या है कि सब कुछ बहुत बड़े, मतलब ब्रांडिंग, मार्केटिंग, एक बढ़िया प्रोपेगेंडा सब कुछ होता है, तो उसका फायदा ये है कि वो सीधे उस तक पहुंचता है जो एंड यूजर है, वो उसके बारे में जानना चाहता है।
Skill India, make इन इंडिया को रोजगार से जोड़कर बताया जा रहा है।
मुश्किल क्या है, अब वो कह रहा है कि स्किल इंडिया के जो सेंटर्स हैं वो सर्टिफिकेट तो दे रहे हैं, रोजगार की गारंटी नहीं दे रहे हैं। अगर रोजगार की गारंटी दिए बिना आपने ये काम किया तो जो आईटीआई का हाल 80 के दशक के बाद हुआ वही हाल स्किल इंडिया प्रोग्राम का होने वाला है।
स्वाभाविक है।
दूसरी जो बड़ी चीज है कि बार-बार ये कहा जा रहा है कि स्टार्टअप इंडिया, स्किल इंडिया, ये सब मिलके एक ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करेंगे जिसपे एंटरप्रेन्योर डेवलप होंगे, यानी उद्यमी पैदा होंगे कि मैं उद्यम करूंगा और 10 लोगों को रोजगार दूंगा।
मुद्रा, ठीक बात है, रोजगार दूंगा,
लेकिन जो सबसे बड़ी मुश्किल यह है कि ऐसे 50 उदाहरण नहीं तैयार हो पा रहे हैं। देश में एक ओला होगा तो वो खतरनाक है, वो फिर वही बात हो जाएगी, ओला रिलायंस बन जाए ये देश के किसी भी तरह से बेहतर नहीं है।
ठीक बात है,
हर शहर का ओला हो जो एक इंटीग्रेटेड ओला बने, तब जाके शायद ये स्थिति बनेगी कि स्टार्टअप इंडिया और स्टैंडअप इंडिया और स्किल इंडिया, ये तीनों मिलकर रोजगार पैदा कर पाएंगे, जिसमें मुझे लगता है कि ये सरकार डेफिसिट में है।
ठीक है। आपको लगता है ये अभी चुनौती है? ठीक है, ठीक है। क्या नीतियों के स्तर पर भी कमी आपको नजर आती है या नीतियों के क्रियान्वयन के स्तर पर ये डेफिसिट है?
नहीं, मुझे लगता है क्रियान्वयन से ज्यादा जो बार-बार होता है ना कि जब आप किसी काम को करने जा रहे हैं तो उस काम को करने के लिए कौन-कौन से लोग इन्वॉल्व हैं, क्या इंडस्ट्री बॉडीज इस पे पूरी तरह से इन्वॉल्व हो पाई स्किल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री के साथ?
विजन जी,
क्या जो रोजगार के क्षेत्र हैं आपने तय किया कि हमारा ये पॉकेट है, यहां सिर्फ और सिर्फ हम नॉलेज बेस्ड कुछ करेंगे जो स्किल करेंगे, या हर जगह वही आदमी होगा कि वो मैकेनिक बनेगा, वो प्लम्बर बन जाएगा, इस तरह से काम नहीं चलेगा। और ये मुझे लगता है कि ये बहुत बड़ा लूप होल है इस पॉलिसी का जो बार-बार समझ में आता है।
ठीक है,
आपके पास हर तरह की इंडस्ट्रीज के अलग-अलग सेगमेंट्स हैं, आप उनसे बात करके उनके रोजगार के मौके खोजिए, सीधे उनको बताइए कि हम प्लेसमेंट देंगे।
ठीक है, बिल्कुल
ये कितनी बड़ी राहत होगी आज के समय में जब पहले पढ़ने पे लोग खर्च करें, पढ़ने के बाद नौकरी के लिए खर्च करें, ये दोनों चीज अगर जोड़ के सरकार प्लेटफॉर्म दे दे तो मुझे लगता है कि रोजगार तो मिलेगा ही मिलेगा, दुनिया में एक बड़ा उदाहरण होगा जो सक्सेसफुली Job Creation कर रहा है।
ठीक है।
और।